Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh teacher eligibility test UPTET 2021 का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इससे रिलेटेड जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, या फिर आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाएंगे jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स एप्लीकेशन फ़ीस, आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स, साथ में एलिजिबिलिटी कंडीशंस और आपको अप्लाई का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक कर सकते हैं। साथ में फ्रेंड्स जो नोटिफिकेशन है उसको रीड आउट करना ज़रूरी है, तो यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन दी गई है इसको आप ध्यान से चेक कर लें। इसके अकॉर्डिंग आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई करना चाहते हैं, आप इसमें online apply कर पाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो वीडियो है स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो सबसे पहले फ्रेंड्स इसका जो online apply पोर्टल है ये आपके सामने है, जहां से आप इसमें रजिस्ट्रेशन करते हैं और यहां पर आपको स्टेप दिए गए हैं रजिस्ट्रेशन, उसके बाद अपने रजिस्ट्रेशन को आपको वेरीफाई करना है और इसके बाद आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स को फिल करना होगा और उसके बाद अपने पासवर्ड को आप यहां पर अपडेट कर सकते हैं, फीस को पे करेंगे, इसके बाद आपके एड्रेस को फिल करेंगे, आपके फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को अपलोड करेंगे और लास्ट में आपके कंप्लीट application form को आप डाउनलोड करेंगे। सात दस दो हज़ार इक्कीस से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस तक आप आवेदन कर सकते हैं। फीस छब्बीस तारीख तक आप फिल कर पाएंगे और लास्ट में जो रजिस्ट्रेशन आपका जो है कंप्लीट रजिस्ट्रेशन या प्रिंट आप सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक ले सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बेसिक जानकारी मिल जाएगी और इस पर फ्रेंड डिटेल्स को चेकआउट करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शंस पेज है ये ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, कितनी कितनी फीस आपको पे करनी है और उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। सबसे पहले आप नीचे आएंगे और यहाँ पर जो ये टिक का निशान है आपको इस पर टिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको पंजीकरण के लिए यहाँ पर क्लिक करें, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और कुछ बेसिक जानकारी फिल करनी है। सबसे पहले आप यहाँ देंगे आपका नाम। तो फ्रेंड्स आपका जो भी नाम है, पूरा नाम आप जो देते हैं वो आप यहाँ फिल करेंगे। आपका जो फादर नेम है और इसके बाद जो आपका मदर नेम है ये आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। आपका डीओबी क्या है, मीन्स डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपकी कैटेगरी कौन सी है, जनरल है, ओबीसी है, एससी या एसटी है, आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
स्पेशल कैटेगरी अगर आपकी इनमें से कोई है, जैसे फ्रीडम फाइटर है या एक्स आर्मी है या फिर हैंडीकैप है या फिर नॉट एप्लीकेबल है, आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप हैंडीकैप सेलेक्ट करते हैं तो हैंडीकैप टाइप आपको सेलेक्ट करना होगा और यहाँ पर हैंडीकैप की जो परसेंटेज है वो आपको सेलेक्ट करनी होगी। और अगर आप यहाँ पर फ्रीडम फाइटर हैं कि जो डिपेंडेंट है या एक्स आर्मी सर्विस पर्सनल है तो आपको कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा। ऐसे ही आपको अगर इसमें से कोई भी कैटेगरी नहीं है तो आप एन ए सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, आपकी मेल आईडी और मोबाइल नंबर देना है और ये ध्यान रखिएगा इन पर एक ओटीपी आएगी जो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। इसलिए फ्रेंड्स ध्यान से और जो एक्टिव एंड वैलिड आपके मोबाइल नंबर है और आपकी जो मेल आईडी है वो आपको एंटर करना है, इस कैप्चा कोड को फिल करना है और उसके बाद आप यहाँ पर इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो डाटा है उसको आप वेरीफाई करेंगे, एग्री करेंगे। अगर आपको लगता है रजिस्ट्रेशन में कोई गलती है आप सही कर सकते हैं, नहीं तो आप फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए यहाँ पर एक मैसेज मिलेगा, you have successful register for UPTET 2021, और आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, आपके मोबाइल नंबर और रजिस्ट्रेशन डिटेल विद ओटीपी आपकी मेल आईडी पर सेंड कर दी गई है। आप क्लिक here to proceed पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपकी वेरिफिकेशन का है। तो सबसे पहले देखिए जो आपको मोबाइल नंबर जो आपका आपने दिया है उस पर फ्रेंड्स एक रजिस्ट्रेशन नंबर आया होगा, वो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो मैं यहाँ पर फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर कर रहा हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर एक पासवर्ड देना है और पासवर्ड कहाँ आया होगा या ओटीपी कहाँ आई होगी, ये आई होगी फ्रेंड्स आपकी मेल आईडी पर। तो फ्रेंड्स जो ओटीपी आई है वो आपको यहाँ पर एंटर करनी है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर और ओटीपी एंटर करने के बाद आपको जो एक कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड फिल करके आप यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो ये फॉर्म है ये ओपन हो जाएगा और फॉर्म ओपन होने के बाद क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपको सेलेक्ट करनी है। सबसे पहले अब यहाँ पर देखिए आपके पास यहाँ पर बीटीसी है, means diploma in elementary education है, बीएड है आपके पास, बीएड स्पेशल एजुकेशन है, diploma in education institute approved by NECT है, या फिर आपके पास यहाँ पर 4 ईयर ग्रेजुएशन इन एजुकेशन है, या फिर आपके पास बीएड है या फिर बीएससी एड है। आपके अकॉर्डिंग जो भी क्वालिफिकेशन है वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद है मिनिमम क्वालिफिकेशन स्टेटस। इसके अकॉर्डिंग अगर आप अपेयरिंग है फाइनल ईयर में या फिर आप पास आउट कैंडिडेट है, अपेयरिंग है तो आप अपेयरिंग को सेलेक्ट करेंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी जो डिटेल्स हैं वो हट जाएंगी और यहाँ पर आपको सिर्फ किस के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, प्राइमरी के लिए, अपर प्राइमरी के लिए, प्राइमरी एंड अपर प्राइमरी के लिए, आप यहाँ पर उस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप पास कैंडिडेट हैं तो आप पास सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर सेम आपको सेलेक्ट करना होगा आप इनमें से किस कैटेगरी में है, तो वो आप यहाँ पर कोई भी दोनों, अगर दोनों के लिए अप्लाई करना चाहें तो दोनों के लिए कर सकते हैं, सिंगल के लिए करना चाहें तो आप सिंगल के लिए कर सकते हैं। पास वाले कैंडिडेट आराम से डिटेल्स को फिल कर पाएंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स अपीयरिंग में कौन-कौन से ऑप्शन आपके आएंगे उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले है आपके टेंथ की डिटेल जो कि आपको फिल करनी है। अब आपका है यहाँ पर सबसे पहले बोर्ड। अब आपने इनमें से किसी बोर्ड में किया है तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, अदर बोर्ड है तो आप अदर बोर्ड भी सेलेक्ट कर सकते हैं।
यहाँ पर है पासिंग ईयर, आपने इसको कब पास किया है वो आपको यहाँ पर देना होगा। आपका रोल नंबर क्या है या एनरोलमेंट नंबर क्या है, मार्कशीट नंबर क्या है। मार्कशीट नंबर नहीं है तो आप अपना जो यहाँ पर आपका सर्टिफिकेट नंबर होता है वो आप मेंशन कर सकते हैं। टोटल मार्क्स की आपको एंट्री करनी है और यहाँ पर आपको देने हैं आपके कितने नंबर आए हैं, ये आप यहाँ एंटर करेंगे, आपकी परसेंटेज आ जाएगी। टेन प्लस टू में भी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका इनमें से कोई बोर्ड है सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो आप अदर बोर्ड कर सकते हैं। और सेम आपको यहाँ पर पासिंग ईयर, आपका यहाँ पर रोल नंबर, आपका सर्टिफिकेट नंबर, कितने में से कितने नंबर आपके आए हैं उसकी जानकारी आपको यहाँ पर मेंशन करनी होगी। इसके बाद है ग्रेजुएशन, तो ग्रेजुएशन को आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको देना है बोर्ड या यूनिवर्सिटी, तो आपका इनमें से देखिए कौन सा बोर्ड या यूनिवर्सिटी है। सेम अगर इनमें नहीं है तो आप अदर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद पासिंग ईयर आपको देना है, तो पासिंग ईयर आपका क्या है वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो रोल नंबर है वो आप यहाँ एंटर करेंगे। आपका यहाँ पर मार्कशीट नंबर आपको एंटर करना है और सेम आपके कितने में से कितने नंबर्स यहाँ पर आए हैं उसकी जानकारी आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए पोस्ट ग्रेजुएट अगर आप हैं तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो आप इसे ब्लैंक छोड़ेंगे। इसके बाद यहाँ पर है एग्जाम सेंटर, तो आप कौन से एग्जाम सेंटर लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर तीन सेंटर्स चूज करने होंगे। आपके अकॉर्डिंग जो भी सेंटर आप लेना चाहें वो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, सेंटर आप अपने अकॉर्डिंग ही चूज करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपका आता है देखिए आपके सब्जेक्ट ग्रुप का, तो आपका यहाँ पर कौन सा सब्जेक्ट ग्रुप है, आर्ट्स है या साइंस है, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपकी एग्जाम की फर्स्ट लैंग्वेज कौन सी है, तो ये आपकी यहाँ पर हिंदी आती है, ऑटोमेटिक यहाँ पर आई हुई है। इसके बाद सेकंड लैंग्वेज आप इनमें से सेलेक्ट कर सकते हैं, इंग्लिश, उर्दू या संस्कृत। इसके बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल कर कर यहाँ से सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हम बात करेंगे अब यहाँ पर पास कैंडिडेट की। अगर आप पास आउट कैंडिडेट है तो सेम अब आपको देखिए यहाँ पर दोबारा डाटा एंटर करनी है, टेंथ की, ट्वेल्थ की, ग्रेजुएशन की, और इसके बाद यहाँ पर बीएड की डाटा भी आपको एंटर करनी होगी। अपेयरिंग में ये ऑप्शन नहीं आएगा, अगर आप अपेयरिंग नहीं है, पास आउट है, उस कंडीशन में आपको ये जानकारी यहाँ पर फिल करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स सेम आपको यहाँ पर आपकी डाटा को वेरीफाई करना है और उसके बाद आप यहाँ से फाइनल सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको बनाना होगा आपका पासवर्ड। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले जो पासवर्ड आपके पास आया है वो आपको देना है। आपको यहाँ पर न्यू पासवर्ड बनाना होगा। न्यू पासवर्ड आप जैसा बनाना चाहें बना सकते हैं। कोशिश कीजिए आप यहाँ पर उसमें अपर केस यूज़ करें, स्मॉल लेटर्स यूज़ करें, आप उसमें फ्रेंड्स नंबर्स यूज़ कर सकते हैं और स्पेशल कैरेक्टर्स यूज़ कर सकते हैं। आठ से तेरह कैरेक्टर के बीच में आपको पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड ऐसा बनाइएगा जो कि फ्रेंड्स आपको याद रहे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने जो आपका पेमेंट पेज है ये ओपन हो जाएगा। अगर ये ओपन नहीं होता है तो आपको जो डायरेक्ट लिंक दिया गया है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है पे रजिस्ट्रेशन फीस का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। अपने रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा कोड के थ्रू आप लॉगिन कर लेंगे। तो अब आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो पे फी वाला ऑप्शन है आपको इस पर क्लिक करना है पेमेंट करने के लिए। इसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एसबीआई का, आप इस पर क्लिक करेंगे और प्रोसीड करेंगे पेमेंट को करने के लिए।
अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आप कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हैं। जैसे आप एसबीआई यूजर हैं नेट बैंकिंग के तो आप इस ऑप्शन को चूज करेंगे, किसी अदर बैंक के यूजर हैं तो आप इस ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। अगर आप state bank debit card user हैं तो आप इसे सेलेक्ट करें, किसी अदर बैंक के डेबिट कार्ड यूजर हैं तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। आप यूपीआई के माध्यम से करना चाहें तो यूपीआई भी करें, बाकी कोशिश करें या तो आप नेट बैंकिंग यूज करें या फिर आप कार्ड यूज करें अपने पेमेंट को कंफर्म करने के लिए। आपको बस अपने अकॉर्डिंग उस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, पेमेंट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए यहाँ पर फी पेड का ऑप्शन मिल जाएगा, आपकी फीस वेरीफाई हो चुकी है। अगर सर्वर की वजह से मान लीजिए आपको फी आपकी यहाँ पर वेरीफाई नहीं होती है तो आपको वेट करना होगा और उसके बाद दोबारा लॉगिन करेंगे, पे फी पर क्लिक करेंगे तो अगर आपकी पेमेंट वेरीफाई हो जाती है तो आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको फिल करना है आपका रजिस्ट्रेशन पार्ट, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहले है आपका कॉरेस्पॉन्डेंस या कम्युनिकेशन एड्रेस। तो आपको देखिए यहाँ पर आपको आपके पेरेंट्स का या गार्जियन का जो नाम है वो आपको यहाँ पर देना होगा, तो पूरा नाम आप यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद है आपका एड्रेस सेक्शन। तो आपका जो भी एड्रेस है, पूरा एड्रेस जो भी आप लिखते हैं अपने एड्रेस लाइन में वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। अब आपका एड्रेस छोटा है तो आप यहाँ पर इसे फ्रेंड्स तीन लाइन में कन्वर्ट कर सकते हैं या फिर लोकलिटी या एरिया में आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम आप दे सकते हैं, आपका पिन कोड, इसके अलावा आपकी नेशनलिटी, आपका स्टेट, आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो उत्तर प्रदेश और आपका डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप अदर स्टेट कैंडिडेट हैं तो आप अदर सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपको ये लिस्ट दी गई है इसमें फ्रेंड्स आपको एक ऑप्शन मिलता है आउटसाइड यूपी का, तो आप आउटसाइड यूपी भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पर टाइप ऑफ आईडी सेलेक्ट करनी है। इनमें से जो भी आपकी टाइप ऑफ आईडी आप सेलेक्ट करना चाहें, ration card, passport, driving licence, PAN card, bank passbook, voter ID. तो आधार कार्ड का ऑप्शन यहाँ पर नहीं है देखने को, आपके पास इनमें से ही कोई ना कोई एक ऑप्शन होना चाहिए। इसके बाद आप उस आईडी का नंबर देंगे, इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ से सबमिट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है फाइनल सबमिट का। अगर आपका यहाँ पर कोई भी गलती नहीं है, सभी डिटेल आपने सही से चेक कर ली है, उसके बाद आप यहाँ से फाइनल सबमिट इस डाटा को कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर एक ऑप्शन है you have successfully fill the application form, please upload photograph, signature and complete the process. तो आपको click here to upload document पर क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। इसके बाद आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं और ये आप जेपीजी फॉर्मेट में करेंगे तो आपको ब्राउज पर क्लिक करना है और अपनी फाइल को सेलेक्ट करना है और उसके बाद अपलोड करना है। साइज यहाँ पर फ्रेंड्स आपको दिया गया है, जैसे 50 के बी से ज़्यादा फोटो नहीं होना चाहिए, सिग्नेचर 20 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी फोटो एंड साइन जब आप सेलेक्ट कर लेंगे, इसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपल जो ये कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है और क्लिक here to preview पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको देखिए यहाँ पर फोटो एंड साइन का प्रीव्यू मिल जाएगा और इसके बाद आप यहाँ से एग्री करेंगे और इसके बाद अगर आप एडिट करना चाहें तो एडिट कीजिए, नहीं तो फाइनल सबमिट आप कर देंगे।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जब फोटो एंड साइन अपलोड हो जाएंगे तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो लास्ट स्टेप रहेगा वो आपके प्रिंट एप्लीकेशन का रहेगा। जैसा आप यहाँ देख रहे होंगे अभी शेड्यूल एक्टिविटीज़ क्लोज है, तो क्योंकि आज स्टार्ट हुआ है फॉर्म तो आपको यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम आ सकती है और लेट नाइट तक या फिर मॉर्निंग से फ्रेंड्स आपके जो यहाँ पर प्रोसेस है वो कंप्लीट होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो यहाँ पर जब आप डिटेल्स को फिल करेंगे, इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे, फाइनल सबमिट करेंगे तो आपको फ्रेंड्स जो नेक्स्ट स्टेप है वो आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर होम पेज पर जाता हूँ तो आपका ये वाला ऑप्शन भी आपका ग्रीन हो जाएगा और इसके बाद फ्रेंड्स आप डायरेक्टली यहाँ से प्रिंट फॉर्म निकाल कर अपने पास रख पाएंगे। सिंपल से स्टेप है, मैंने आपको सारी प्रोसेस जो मेन मेन प्रोसेस है वो मैंने आपको यहाँ पर बता दी है और बाकी की जानकारी फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं। Last step only print form का है और प्रिंट फॉर्म आप आराम से निकाल कर अपने पास रख पाएंगे। फिर भी कोई क्यूरी है, कोई समस्या है तो आप फ्रेंड्स हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेक कर सकते हैं, वहां पर आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी मिल जाएंगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel and last thanks for watching.